इस विचार को पढ़ने के बाद खुद को बदला हुआ महसूस करेंगे। यार, मेरी नौकरी तो बहुत ज़्यादा बोरिंग है, मैं तो तंग आ गया हूँ ऐसी नौकरी से। यार, मेरा तो मन ही नहीं लगता ऐसी नौकरी में, मैं तो फंस गया यार इस जॉब के चक्कर में। ऐसे लोगों के लिए तो सबसे बड़ी सलाह यही है कि वो काम करिए जो आपको पसंद है। अरे ये नौकरी नहीं पसंद तो छोड़िए इसे, कोई और मिलेगी। अगर इंटरेस्ट होगा तो आप नई मनपसंद जॉब ढूंढ ही लेंगे। यारों, क्यों रोज खुद को इतना टॉर्चर करते हो? जो काम आपको पसंद नहीं है वो काम पक्का आपकी जिंदगी को नरक बना ही देगा। तो सबसे पहली सलाह तो यही है कि छोड़िए ऐसी नौकरी जो आपको पसंद नहीं है। ये मुश्किल जरूर है लेकिन नामुमकिन तो नहीं। थोड़ी परेशानी जरूर होगी लेकिन बाकी की जिंदगी मस्ती में कटेगी। कुछ लोगों की शिकायत है कि कहने और करने में बहुत फर्क होता है। जॉब चेंज करना कोई गेम नहीं है, लाइफ का रिस्क है। कुछ लोग कहते हैं कि ये जॉब करना तो मेरी मजबूरी है, मैं तो छोड़ ही नहीं सकता। इस पर विचार करते हैं। सोचिए, आपके घर कोई अपना एक छोटा बच्चा छोड़ जाए और आपको बोले कि आपको रोजाना इसकी देखभाल करनी है, इसको खिलाना पिलाना है, तो क्या होगा? आपके दिमाग में टेंशन हो जाएगी, बच्चे को संभालना आपका सर दर्द बन जाएगा। लेकिन जब आपका खुद का बच्चा होता है तो आपको कभी कोई परेशानी नहीं होती। आप खुशी खुशी उसे खिलाते पिलाते हैं और उसकी पूरी देखभाल भी करते हैं। बस यही फर्क है। हम हमेशा अपनी नौकरी ये सोच के करते हैं कि हम दूसरे का काम कर रहे हैं, ये काम हमारा नहीं है, ये तो एक बोझ है। आप सोचिए कि ये कंपनी मेरी है, मुझे इसे आगे लेकर जाना है, मेरे दम पे ही ये कंपनी टिकी है। फिर देखिए आपका मन खुद काम में लगने लगेगा। हो सकता है आपके अच्छे काम के लिए लोग आपके लिए तालियां ना बजाएं, आपके अच्छे काम के लिए आपको पुरस्कार ना मिले, लेकिन मन में खुशी तो मिलेगी, एक संतुष्टि तो मिलेगी और एक न एक दिन आप जरूर आगे जाएंगे, ये बात भी तय है। अब्दुल कलाम बचपन में अखबार बांटा करते थे, लेकिन आगे चलकर एक सफल वैज्ञानिक बने, क्योंकि जो भी किया दिल से किया, अपना मान के किया। बस यही खूबी उनको इतना आगे लेकर गई। रजनीकांत बस में कंडक्टर थे, लेकिन वहां भी जो कुछ करते स्टाइल से करते, शौक से करते, एक बोझ समझ कर नहीं। और देखिए आज कितने बड़े सुपरस्टार हैं। तो आप भी जो भी करिए दिल से करिए, फिर आपको आगे जाने से कोई रोक ही नहीं सकता।